नमस्कार, capital TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। ब्रेकिंग नाउ में बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, danish ali को लेकर mayawati ने बड़ा एक्शन लिया है। danish ali को mayawati ने पार्टी से बाहर का रास्ता दिखा दिया है। एक प्रेस नोट भी बकायदा जारी किया गया है जिसमें कहा गया है कि danish ali पार्टी विरोधी गतिविधियों में शामिल थे, जिसकी वजह से पार्टी ने यह बड़ा एक्शन लिया है। और इस बड़ी खबर पे मेरे साथ न्यूज रूम से जुड़े हुए हैं capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. क्यों पार्टी से बाहर का रास्ता दिखाया गया?
इनके ऊपर आरोप है कि आप एंटी पार्टी एक्टिविटीज में आप लिप्त थे और mayawati की पार्टी, ये BSP के सांसद हैं amroha से, और तस्वीरें देखिए राहुल गांधी के साथ किस तरह से चमक रहा है, दमक रहा है।
तो क्या कांग्रेसियों के साथ जो नजदीकियां इनकी बढ़ रही थी वो इन्हें ले डूबा?
है? नहीं, mayawati को ये कम आंक लिए। इनको लगा कि mayawati जो है वो देवगौड़ा है या कोई और लुंज-पुंज किस्म के लीडर, कि आप उनकी पार्टी के सांसद रहे और आप mayawati के परमिशन के बगैर आप जो है अपनी राजनीति चमकाएं दिल्ली के अंदर और आपके ऊपर कार्रवाई नहीं होगा। mayawati ने करीब 200 वर्ड में ये लेटर लिखा, 200 वर्ड में ही पूरा कांड इनका हो गया और सारी चीजें बता दिया। और मैं आपको बता दूं कि इनसाइड स्टोरी भाई है क्या। mayawati ये इंडी अलायंस के वो पार्टनर नहीं है। mayawati का अपना अलग राजनीति है और ये व्यक्ति इंडी अलायंस की चमचागिरी में इतना आगे निकल गया, ये भूल गया कि ये mayawati की पार्टी का सांसद है। आप राहुल गांधी से गलवैया करेंगे, आप जो है mahua moitra के लिए चीख, आप ये समझिए ये गालीबाज सांसद है। ही प्रोवोक्ड। ये जो संसद के अंदर में तमाशा होता रहता है, ये सबसे ये प्रोवोकेटियर इन चीफ है। ये संसद के अंदर में गंदगी फैलाने का काम सबसे ज्यादा यही करता है, लोगों को उकसाने का काम और हर समय चीखना चिल्लाना इसका धंधा बना हुआ था। ये पार्टी में रह करके mayawati अगर आदेश दे कि भाई चलो भाई हंगामा करना है, तब तो आप करो तो बात समझ में आती है। आपने कभी किसी व्यक्ति को देखा, किसी BSP लीडर को देखा आगे आ जाना, टीवी पे छा जाना, बयान देना, आप नहीं कर सकते। हर पॉलिटिकल पार्टी का एक डेकोरम है, डिसिप्लिन है। mayawati की पार्टी में आपने ये तो बहुत पहले ही इनको निकाल देना चाहिए, लेकिन चूंकि अभी BSP की संख्या कम है तो चलो भाई टॉलरेट किया गया होगा, उनको बताया गया होगा। लेकिन सबसे बड़ी वजह कि क्यों इनके ऊपर एक्शन लिया गया, वो ये कि ये भाई साहब कांग्रेस पार्टी में जाने वाले हैं, यही पॉलिटिकल सर्कल में लुटियन जोन में जो है ये सब लोग कह रहे कि भाई वो जाएंगे। mayawati ने चिट्ठी में लिखा,
क्या कुछ लिखा है,
उन्होंने लिखा कि देखिए आप जेडीएस में थे, जेडीएस देवगौड़ा की पार्टी है और आपको हमने देवगौड़ा साहब के कहने के बाद, उनके आश्वासन के बाद हमने आपको अपनी पार्टी में लिया। देवगौड़ा साहब ने कहा कि भाई इसको दे दो, amroha से टिकट लड़ लेगा, तो देवगौड़ा जी के कहने पे हमने लिया और देवगौड़ा जी ने हमें यह आश्वासन दिया था कि ये एंटी पार्टी एक्टिविटी नहीं करेगा, ये विचारधारा के साथ मिलके चलेगा। लेकिन ये काम उल्टा कर रहा था, ये थोड़ा ज्यादा ही अपने आप को स्मार्ट समझने लग गया। अब ये गाली गलौज करना, ये करना, वो करना, अगर पार्टी लाइन में तय किया जा रहा है तो बात समझ में आ रहा है, लेकिन अब तो समझ में ये आ रहा है कि ये अपने मन से प्रधानमंत्री के खिलाफ बयानबाजी कर रहा था। और mahua moitra के केस में, mahua moitra के केस में ये व्यक्ति सबसे ज्यादा जो गंदगी फैलाने का काम इसने किया, ethics committee के सामने जब mahua moitra को पेश किया गया, ये सबसे आगे वहां चिल्ला रहा है। आप पार्लियामेंट के अंदर देखिए, एक लगातार एक जो है इरिटेटिंग वॉइस आता रहता है, ये वही danish ali है। और इसलिए इनको समझाया गया, बुझाया गया, इनको बताया गया कि भाई ये काम मत करो, लेकिन फिर भी ये नहीं माने तो mayawati की पार्टी की तरफ से फैसला लिया गया और सतीश चंद्र मिश्रा ने चिट्ठी ये जारी करके इनको पार्टी से निष्कासित कर दिया।
तो क्या अब ये कांग्रेस ज्वाइन करेंगे?
अब इनके पास कोई ये तो ऑलरेडी कांग्रेस के एक लीडर की तरह ही अब तक काम कर रहे हैं।
अगर इनके सोशल मीडिया पे नजर डालें तो राहुल गांधी के कई ऐसे पोस्ट हैं जिसको ये रिट्वीट करते हैं, बाकायदा मुलाकात भी हुई थी ramesh bidhuri की मैटर के बाद से, लेकिन कांग्रेस के कई बड़े-बड़े ट्वीट को ये शेयर करते हैं हमेशा।
तो आप ये समझिए कि किस तरह का व्यक्ति है ये। ये टिकट लेता है BSP से, mayawati के संगठन, mayawati के प्रचार, mayawati के की वजह से ये danish ali ये चुनाव जीत जाता है amroha में, और एक बार चुनाव जीत जाता है तो ये एंटी पार्टी एक्टिविटी ये राहुल गांधी की चमचागिरी में लग जाता है। तो ऐसे लोग तो राजनीति में इनको क्या कहा जाए। तो mayawati ने जो फैसला लिया बिल्कुल सही फैसला लिया। ऐसे लोग जिस पार्टी में रहेंगे वो पार्टी, देखिए कांग्रेस पार्टी में क्या होता है, कांग्रेस पार्टी में अभी जैसे चुनाव हुआ तो सारे लोग जो है वो कोई हेलीकॉप्टर हायर कर रहा है, कोई प्लेन हायर कर रहा है, कहीं रिसोर्ट बुक किया जा रहा है। क्यों?
क्योंकि यही मानसिकता के लोग हैं जिनको विचारधारा से कोई लेना देना नहीं है। अपनी राजनीति चमकते रहे, अपना चेहरा मीडिया में आता रहे, हम किसी कंट्रोवर्सी में रहते रहें और हमें सत्ता, पैसा, पावर लगातार मिलता रहे, उसके लिए हम कभी इस दरवाजे तो कभी उस दरवाजे, कभी उस दरवाजे, कहीं भी हम लौटने को तैयार हैं। यही है Danish Ali. इसलिए इनके ऊपर ये mayawati के साथ नहीं चल सकता। कांग्रेस पार्टी में आप रह करके कुछ कुछ कर सकते हैं, लेकिन mayawati के साथ तो वो भाई होता क्या है कि दूसरे पार्टियों में भी इस तरह के लोग मिलेंगे आपको। अब इसमें टेक्निकल चीज समझिए क्या होता है कि अगर कोई मालूम चलता है कि ये पार्टी के खिलाफ कोई काम कर रहा है, पार्टी के खिलाफ बयानबाजी कर रहा है, तो पार्टियां उसको निकालती नहीं है। इसलिए नहीं निकालती क्योंकि वो फिर फ्री हो जाएगा, फिर वो वोटिंग भी करेगा अलग से, वो सब कुछ करेगा। और अगर पार्टी ने किसी को निकाल दिया तो वो क्या हो जाता है, वो पूरी तरीके से फ्री हो गया।
तो क्या निकालने में देरी हुई या सही वक्त में फैसला लिया गया?
जैसे ही mayawati को यह मालूम चला कि भाई ये अब कांग्रेस पार्टी में जाने को तैयार है और ये पार्टी लाइन को फॉलो नहीं कर रहा है, पार्टी की बात को मान नहीं रहा है, mayawati ने फौरन एक्शन लिया है। और ये एक्शन जरूरी था और इस तरह का एक्शन हर पॉलिटिकल पार्टी को लेना चाहिए। mayawati ने बहुत ही ब्रेव डिसीजन लिया है। कारण क्या है कि दूसरी कोई पार्टी होती तो इसको इग्नोर कर दी होती कि चलो भाई रहो, बाहर कहाँ जाओगे, क्योंकि अगर ये खुद जाएगा बाहर, अगर ये खुद ज्वाइन करेगा तो इसकी सदस्यता चली जाएगी, पार्टी की बात नहीं मानेगा और वोटिंग कहीं दूसरे साइड से करेगा तब भी सदस्यता चली जाएगी। लेकिन अगर पार्टी उसे बाहर निकाल दे रही है तो now he is free person. अब ये इसको जो है एक निर्दलीय के रूप में, अब ये कांग्रेस पार्टी ज्वाइन करे, वामपंथी ज्वाइन करे या किस, अब तो इस तरह के लोगों के लिए तो यही कहा जा सकता है कि जो ज्यादा पैसा दे देगा उसके पास चले जाएंगे, क्योंकि जो व्यक्ति विचारधारा से, ideology से जो ड्रिवन नहीं होता है वो कहीं भी चला जाएगा। तो ये एक्शन जो लिया गया है ये बार बार, और मैं आपको बताऊं ये कहानी इसकी जो है बहुत पहले से चल रही थी। हम लोगों ने भी बहुत बार ये कहा है, mahua moitra के केस में जहां आप उनके साथ खड़े हो गए, आप mayawati की पार्टी की तरफ से कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस आप देख रहे हैं? नहीं देख रहे हैं। कारण क्या है कि वो महिला रंगे हाथ पकड़ी गई है और आप उसको डिफेंड कर रहे हो। इसका मतलब ये हुआ कि BSP की तरफ से, mayawati की तरफ से उनको साफ-साफ मना किया गया होगा कि mahua moitra के फेवर में आप बयान नहीं दें, लेकिन ये तो फोर फ्रंट में आ गया था। ये तो इस तरह की बातें करने लग गया कि भाई ethics committee के अंदर mahua moitra का एक महिला सांसद का चीरहरण हुआ है, ये व्यक्ति वही है। आप ये देखिए, ये, ये गालीबाज सांसद है, इसके, इसकी जो भाषा है, इसकी जो, इसका जो पूरा पर्सोना है, कंडक्ट है, ये ऑलरेडी इसको ऑलरेडी नोटिस में है, तो इसका कंडक्ट भी एक सांसद की तरह नहीं है। अब राहुल गांधी को ऐसे लोग पसंद आते हैं। राहुल गांधी जो सबसे राइट चॉइस इसलिए है कि राहुल गांधी देखिए पार्टी के अंदर उन तमाम लोगों को सबसे ज़्यादा तरजीह दी जाती है जो मोदी को सवेरे सवेरे उठ के गाली देते हो, उनको हीरो माना जाता है, उनको कहा जाता है कि वही सही लीडर है। तो वो Danish Ali को निकाल दिया गया है। आप देखिएगा एक दो दिन के अंदर वो जाकर के आ, कांग्रेस पार्टी वो ज्वाइन कर लेंगे। अब ये कांग्रेस पार्टी ज्वाइन करेंगे, इसका रेमिफिकेशन भी दूसरा होगा, ये भी आप समझ लीजिए। समाजवादी पार्टी वो खुश नहीं होगी। मुस्लिम चेहरा है, मुस्लिम चेहरा होने की वजह से समाजवादी पार्टी की, बीएसपी की और जो तमाम ये जो इंडी अलायंस के अलग अलग पार्टनर्स हैं, सबकी नज़र मुस्लिम वोट के ऊपर है। और पिछले कुछ दिनों में ये देखा गया है कि जितने भी मुस्लिम लीडर्स हैं, मौलवी, मौलाना, ये लोग जो आ, वोट बैंक पॉलिटिक्स के जो है अलग अलग जो टूल्स हैं, वो कांग्रेस की तरफ खिसकते चले जा रहे हैं। उसमें एक और एडिशन होगा, तो इस एडिशन का खामियाजा समाजवादी पार्टी को होगा। तो आप ये देखिए कि ये इस तरह के लोगों की वजह से ये साथ में है तो नुकसान, और साथ में नहीं है तो नुकसान। तो ये अलग अलग तरह की राजनीति चल रही है। अब राहुल गांधी और Danish Ali बहुत जल्दी एक साथ नजर आएंगे, सिर्फ तस्वीरों में नहीं बल्कि पार्टी मीटिंग्स में भी।
धन्यवाद अपडेट के लिए। तो देखना होगा हालांकि कि Danish Ali का अगला कदम क्या होता है, लेकिन जब से ramesh bidhuri का मसला आया था उसके बाद से ही लगातार Danish Ali अपनी छवि को चमकाने की कोशिश कर रहे थे। राहुल गांधी Danish Ali के घर पर भी गए थे, उनसे मुलाकात भी की थी, तस्वीरें भी सामने आई थी। उसके बाद Danish Ali लगातार पीएम मोदी पर हमला बोल रहे थे। mahua moitra के मामले में भी Danish Ali ने खुलकर mahua moitra का समर्थन किया। उसके बाद अब बीएसपी की तरफ से बड़ा एक्शन लिया गया है। बीएसपी से बाहर का रास्ता Danish Ali को दिखा दिया गया है। इस बड़ी खबर में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। कैमरा पर्सन अशोक के साथ मैं पूजा, capital TV.
हमारे व्रत, हमारी परीक्षा, लक्ष्य तक पहुंचने की हमारी संयमित प्रतीक्षा। हमारे छठ से और हमारे हठ से पूरी दुनिया वाकिफ है। हमें विकल्प पर नहीं, अपने दृढ़ संकल्प पर अटूट विश्वास है, क्योंकि हार हम मानेंगे नहीं और विपरीत परिस्थितियों पर प्रहार हम छोड़ेंगे नहीं, जब तक हमारी जीत सुनिश्चित नहीं हो जाती, क्योंकि हम बिहार से हैं।
Capital TV पर मैं अमित प्रकाश लेकर आ रहा हूं बिहार पर एक ब्रांड न्यू स्पेशल शो, हम बिहार से हैं।